ये वीडियो नौबतपुर वालों के लिए खास है। क्यों खास है ये आज के दैनिक भास्कर अखबार पढ़ने वाले लोग बखूबी समझ रहे होंगे। आज के दैनिक भास्कर अखबार में पिछले दो वर्षों में क्राइम रेट के मामले में, हत्या और रंगदारी के मामले में नौबतपुर को नंबर एक स्थान दिया गया था। उसी दैनिक भास्कर अखबार में कल भी एक खबर छपेगी। वो खबर होगी जिसे पढ़कर नौबतपुर के लोगों का सीना चौड़ा हो जाएगा। क्यों चौड़ा हो जाएगा? क्योंकि नौबतपुर की ही एक बच्ची जो आज दसवीं का रिजल्ट आया है उसमें टॉप टेन में उनका नाम आया है। तो आइए हम बात करेंगे उसी बच्ची से और आखिर कैसे इन्होंने टॉप टेन में अपना स्थान बनाया। थोड़ा सा जगह दे दीजिए, इधर आ जाइए। कैसा फील हो रहा है पहले ये बताइए।
मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है।
अच्छा,
बहुत खुशी हो रही है ये जानकर कि मेरा नाम बिहार के उन लोगों में जो टॉप में आते हैं।
कितना नंबर आपका था?
चार सौ पचहत्तर।
अच्छा, आज के दैनिक भास्कर अखबार में हत्या और रंगदारी के मामले में आपके नौबतपुर का नाम शीर्ष पे था।
हाँ।
अभी आपके कल के दैनिक भास्कर अखबार में आपका नाम रहेगा, ये सुन के कैसा लगा?
यस सर। इस बहुत अच्छा लगा। मेरी वजह से आज नौबतपुर का नाम एक अच्छे अच्छे काम के लिए लिया जाएगा। मुझे बहुत अच्छा लगा।
आ, स, आप हर सब्जेक्ट का अपना एक नंबर बता दीजिए कि हर सब्जेक्ट में कितना कितना नंबर आया है।
संस्कृत में 92 और सोशल साइंस में 99, मैथ में 98, हिंदी में 92 और इंग्लिश में 92।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। जब एग्जाम की तैयारी आप कर रही थी, क्या लग रहा था उस समय?
यस सर।
उम्मीद था कि हम टॉप टेन में आ सकते हैं?
जब हम लोग का तो पहले से एक महीना हुआ, उसके बाद लॉकडाउन हो गया।
हम्म हम्म।
लॉकडाउन में मैंने ये ये किया कि अपना पूरा सेल्फ स्टडी से ही मैं लाऊंगी इतना नंबर आया, कम से कम मेरे माता पिता का नाम अपने गांव में, अपने मोहल्ला में ही आगे ऊंचा हो।
मतलब लॉकडाउन में आपको बाहर के शिक्षण संस्थानों से बहुत ज़्यादा सहयोग नहीं मिला, सेल्फ स्टडी से आपने यह मुकाम हासिल की।
यस सर।
अच्छा, कितना सहयोग रहा? सबसे ज़्यादा श्रेय किसको देना चाहिएगा चाहेंगे आप अपने परीक्षा परिणाम को देखकर?
परीक्षा पर सबसे पहले तो इंटरनेट के माध्यम से मैंने तैयारी की है, उसे बहुत अच्छा है इंटरनेट।
हम्म हम्म। अच्छा, ज़्यादातर हम लोग ग्रामीण इलाकों के रहने वाले हैं, यहाँ पे बच्चियों को शिक्षा के मामले में कहीं ना कहीं पीछे माना जाता है।
हाँ।
ऐसे में आपके पेरेंट्स, माता-पिता या और घर में जो परिवार हैं, उनका कितना सहयोग रहा?
पहले तो मेरे माता पिता बचपन से ही मेरे एजुकेशन को लेकर बहुत पॉजिटिव रहे हैं। उन्होंने कभी किसी चीज़ की कमी नहीं दी। हर मैंने जो बोला कि मुझे ये पढ़ना है वो पढ़ाई, मुझे ये चाहिए वो दिया। तो पहले माता पिता अपने घर वालों जो कभी मतलब घर वालों मतलब ज़्यादा लड़कियों से घर का काम ही करवाया जाता, पर मेरे घर वालों ने ऐसा नहीं किया। उसने मुझे पढ़ने के और आगे किया कि पढ़ो तुम पढ़ो।
अच्छा, थोड़ा दर्शकों को बता दीजिए आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी पान का दुकान है पाजी।
देखिए, ये चीज़ मैंने इंट्रो में इसलिए नहीं बताया क्योंकि मैं चाहता था कि ये बच्ची खुद बताए कि इनके पिताजी एक पान का गुमटी चलाते हैं और एक पान के गुमटी से, पान के दुकान से इस बच्ची का बिहार के टॉप टेन में आना अपने आप में मायने रखता है। अब आगे आप क्या करेगी, आपके फ्यूचर में आपका क्या प्लानिंग है?
मेरे फ्यूचर आईएएस ऑफिसर बनने का है।
आईएएस ऑफिसर, इसके लिए प्रिपरेशन के लिए आपको बाहर जाना होगा। आप मेंटली तैयार हैं?
यस सर यस सर
अच्छा, तो अब इनकी मम्मी से बात करेंगे, उन, उनको कैसा लग रहा है, चूँकि बहुत बड़ी उपलब्धि है अपने आप में बिहार के टॉप टेन में आना, तो कैसा फील हो रहा है आपको?
सर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरी बेटी ने आज इस जगह पे आई है और मुझे उम्मीद भी थी, मुझे उम्मीद थी कहीं ना कहीं मेरी बेटी इस जगह को लाएगी, लेकिन थोड़ा सा कुछ पल के लिए डर गई थी मैं साढ़े तीन बजे जब नंबर एक पर आ गई सिमुलतला की, लेकिन फिर आप लोगों की कृपा से वो मुझे जगह मिल गया जिसमें कि मतलब मुझको बहुत अच्छा लगा।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब आप लोगों को पहले से उम्मीद था कि टॉप टेन में ये बच्ची आएगी?
जी सर जी सर जी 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 हम जब इसका एडमिशन दिए त्रिभुवन विद्यालय में, मैंने बोली थी मैम से कि मैं अपनी इस साल का टॉप बच्चा दे रही हूँ, आप केयर कीजिएगा।
अच्छा, वाह।
उन।
पढ़ाई कितना समय करती थी आप? दिन भर चौबीस घंटे में कितना समय पढ़ाई को देती थी?
लगभग आठ नौ घंटा मैं चला जाता था पढ़ाई में।
आठ नौ घंटा पढ़ाई में जाता था।
यस सर
अपने जो आने वाली पीढ़ी है, छोटे भाई बहन है, उनको क्या संदेश देना चाहिएगा जो अभी टेंथ में गए हैं या फिर जो आने वाले हैं, उनके लिए क्या संदेश होगा?
उन उनको लिए यही, वो तो हमेशा से हम मुझे देखते हैं कि मैं कैसी, बस मेरे ही वो पथ पर चले तो वो ज़रूर मुझसे भी आगे होंगे।
चलिए, दादाजी भी हमारे साथ में है। आ, कैसा महसूस हो रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा लग हाँ उम्मीद तो है उम्मीद तो हम करते थे ये लेके पढ़ती है पढ़ने में भी तेज़ है।
बहुत अच्छा लग रहा है। उम्मीद था आपको? माता पिता को तो पहले से उम्मीद था। राजेश कुमार चौरसिया जी हैं, इनके पिताजी हैं और पान की का दुकान चलाते हैं आप, अगर हम सही हैं तो।
हाँ यस सर हाँ यस सर पान का दुकान है।
कैसा लग रहा है आपको, आपकी बच्ची आई है बिहार के टॉप टेन में?
बहुत अच्छा बहुत बड़ी उपलब्धि लाई है मेरी बेटी।
खास करके जब आज के अखबार में नौबतपुर को जब डाला गया है Crime के मामले में नंबर वन पर हत्या और रंगदारी के मामले में, ऐसे में इस पे क्या आपका टिप्पणी होगा?
ये सब देखकर थोड़ा दुख लगता है सर लेकिन ये, ये हमारे लोग का बहुत पॉजिटिव समाचार आज है।
हम्म,
हमारी बेटी टॉप टेन में जगह बनाई है। मैं अपने इसके इस चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि सब लोग अपने बच्चों पर या समाज को ऐसा विकास करें कि ये सबसे दूर रहें और शिक्षा पर हम लोग उस पर ध्यान दें।
अच्छा, माँ को तो पहले से उम्मीद था कि बच्ची हमारी टॉप टेन में आएगी, आपको भी ऐसा उम्मीद था?
हाँ बिल्कुल, हम मेरा मुझको मुझे मुझे भी उम्मीद था कि मेरी बेटी कुछ बढ़िया करेगी, ऐसा एहसास था पहले से। बिकॉज़ जी पहले पढ़ने में बहुत अच्छी है और लगातार ही अपने लक्ष्य के प्रति थोड़ा जागरूक।
अच्छा, अब बच्ची का मन अब है आईएएस बनने का, इसके लिए आपको कमर कसना होगा, तैयार हैं आप?
हाँ बिल्कुल, हम तैयार हैं, हम लोग इस इसके लिए बहुत तैयारी कर रखे हैं।
अच्छा, गांव देहात में लोग सोचता है कि बच्ची को बाहर पढ़ने नहीं भेजना है, अब
नहीं नहीं, वो मानसिकता हटानी होगी, अब हम लोग अपने बेटी को मजबूत बनाना है।
मतलब दिल्ली भी जरूरत पड़ा तो आप भेजिएगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, तो ये थे इस बच्ची के पिता और वाकई काफ़ी खुश है पूरा परिवार, परिवार जो है खुश है और ये खुश होने वाला पल भी है, इन, इन्हीं का नहीं बल्कि हमारे पूरे नौबतपुर के लिए ये खुशी का पल है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।